Hello and welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही खूबसूरत से आसानी से उगने वाले इस पौधे के बारे में, जो कि succulent वैरायटी का प्लांट है और इसको हम कहते हैं बेबी सनरोज़। मैं आपको शेयर करूंगी कैसे इसकी care करनी है, कैसे इसको उगाना है। अगर आप बिगनर हैं तो ये वाला पौधा आप नर्सरी से ज़रूर लाएं। हमारे यहाँ पे ही नर्सरीज़ में साठ सत्तर रुपये में छोटा सा पौधा मिल जाता है। बस एक दफ़े ही आपने इसको लेके आना है और ये फिर आप इसको काफ़ी बार घर में उगा के इसको फर्दर प्रोपेगेट कर सकते हैं। फुल सनलाइट में ये बहुत अच्छे से चलता है और आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं एज़ ग्राउंड कवर भी। किसी और बड़े पौधे के नीचे उगा सकते हैं या पेड़ के नीचे उगा सकते हैं। बात करें इसके सॉइल मिक्सचर की, तो सॉइल आपको वेल ड्रेन्ड लेनी है, उसमें आपने सैंड भी डालनी है और कंपोस्ट की मात्रा भी डालनी है। ये जो सामने आप देख रहे हैं, ये देखिए इस तरीके की हल्की हल्की सॉइल बनानी है। पोरस हो सॉइल, लाइट वेट होना चाहिए। तो जनरली क्या होता है कि अगर हम पॉट्स में gardening करते हैं तो एक प्रकार की हमें सॉइल, एक जनरल सॉइल बना के रख लेनी चाहिए जिसमें थोड़ी थोड़ी कोकोपीट, थोड़ी सी सैंड, कंपोस्ट और सॉइल की क्वांटिटी हो। क्योंकि ये पौधा लंबा नहीं होता, ये ज़मीन पे ही फैलता है, तो बहुत सारी जगहों पे इसको एज ग्राउंड कवर उगाया जाता है। और बात करें इसकी अगर प्रोपेगेशन की, प्रोपेगेशन इसकी बहुत इजी है। बस आपको वंस ही इस पौधे को ख़रीदना है और उसको आप ख़रीद के लाएं या कहीं से आपको अपनी फ्रेंड या रिलेटिव्स के यहाँ मिले तो आप छोटी-छोटी स्टेम्स लेके आ जाएंगे, तो उतना ही काफ़ी है। स्टेम से बहुत अच्छे से एक मदर प्लांट से आप बहुत सारे plants बना सकते हैं। ये देखें इस तरीके से होता है। स्टेम्स में भी पानी जमा रहता है और पत्तों में भी पानी की रिटेंशन रहती है। ये succulent वैरायटी का प्लांट है। तो succulent वैरायटी के plants में हमें थोड़ी care कम करना पड़ती है, सिर्फ हमें पानी को ही सोच समझ के डालना होता है। ऑलरेडी पत्तों में और टहनियों में पानी की स्टोरेज होती है। और ये वाला पौधा जो है फ्रेंड्स, अगर आप इसको निगलेक्ट भी कर देते हैं तब भी बहुत अच्छे से चलता है, क्योंकि इसको ज़्यादा care की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप इसकी अच्छी ग्रोथ चाहते हैं, अच्छी फ्लावरिंग हो, तब आप इसकी थोड़ी बहुत care के जो tips हैं मैं अभी आपको बता रही हूँ।
वो आप जान लीजिए तो आपका पौधा ये बहुत अच्छा चलेगा। इंडोर्स भी बहुत अच्छे चलता है, आउटडोर्स भी बहुत अच्छे चलता है। बस हर सिचुएशन में हमने ये ख्याल रखना है कि अगर हमने इसको इंडोर्स रखा हुआ है, किसी हैंगिंग बास्केट में लगाया हुआ है तो पानी बहुत कम देना है। पानी अगर हम देते हैं ज़्यादा और ठीक से वाटर ड्रेन नहीं होता तो हम अपने पौधे को खुद ही मार देते हैं। उगाना इसको बहुत ही आसान है। मिट्टी आप पहले से बना के रखें और जस्ट सॉइल में आपने छोटा सा होल बनाना है, किसी भी चीज़ से बना लें, कोई पेंसिल से या उंगली से। स्टेम्स को रखें और बस साइड से आप इनको अच्छे से दबा दें। इतनी ही आसान स्टेम कटिंग से इसकी प्रोपिगेशन हो जाती है और कुछ दिनों में जड़ें आ जाती हैं और ये <laughs> बड़ी आसानी से grow होने लगता है। ये one of the easiest plant है grow करना और देखभाल करना। नेगलेक्ट में भी आराम से पलता रहता है। आपने इसको पानी नहीं डाला तो भी चलता है। लेकिन हाँ, एक चीज़ है कि अगर आप इसको पानी नहीं डालते हैं तो अगर ये इंडोर है तो बहुत अच्छा है। आउटडोर लोकेशन में तो वैसे ही पानी जल्दी सूख जाता है तो इसमें फ्लावरिंग में फिर डिले हो जाता है। पत्ते इसके बड़े प्यारे हार्ट शेप पत्ते हैं। हाँ, कोई ज़्यादा care है नहीं, succulent है तो ज़्यादा पानी नहीं देना, पर हाँ जब हम उगाते हैं तब तो हम थोड़ा सा पानी इसको देते हैं। और इंडोर्स में आप मिट्टी चेक करें, मिट्टी सूख गई पानी डाल दें, नहीं सूखी तो रहने दें, एक दो दिन रुक जाएं। सर्दियों में वैसे भी ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। तो होप करती हूँ ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। Thank you.